बेजने वाला मैं नहीं हो वो बुला रहा है यह नेक और पाक का मेरे माद्यम से होगा यह मेरे लिए बहुत ही बड़ी गर्व की और फक्र की बात है और पुन्य की बात है मैं जैसे इधर के माता पिता को पवितर भाव से भेज रहा हूँ वैसे ही पवितर भाव से उनको पि करकार बेंदू सभी का मैं हमारे बाराइस बीन्तंदर मित्रमंडला और हेले सर्ज सुभागत करता हूं और बहुत-धन्यवाद कर देता हूं कि अब सभी जांते हैं हम सभी बाराइस बलुटब मित्रमंडला फांडेशन की माध्यम इस ही स्लें 6-7 साल से कोई ना कोई जनता के हीत में अच्छे से कारेक्रम करते रहे हैं कभी अकालपड़ा 2018 में तो पाच पानी के टैंकर सिंदुताई के हाथ से लोकारपन किया और तेई 24 खेड़े में और 15-20 वाड़ी वस्तियों में मुफत पानी देने का काम पारी पुर्वटा जल सेवा अमने 12 बुलता तालुके में सासष्ट विध्यारती 66 विध्यारती पॉलीस बरती में पास हुए जैसे कि गरीब के लिए सर्वरोग नीदान शिवीर अभी चंदनपुरी में किया सभी जाती धर्मों के लोगों ने वहाँ से वाँ बेनिफीट हुआ कम से कम 700 मरीजों के लिए उपचार करन किया और बहुत सारे लोगों को उसका फाइदाई हुआ ऐसे बहुत सारे काम हम अपने बारा बुलुतिदार मित्र मंडल के माध्यम से करते हैं या इदर के भाग में दो वैकुल्टर गरीब के लिए कभी किसी की दुरगट ना हुई तो श्यव पेटी ऐसे काम चलते ही रह उनके आया तो इस मालेगाओ की मारकेट कमिटी के इत्यास में 40 और इसके इत्यास में पहली बार इप्तार पर्टी हुई हिंदु मुस्लिम भाईचारे का संदेश मही नहीं अपर दिया मेरे कार्यकाल में यह सभी मेरे व्यापारी बागवान भाई को मालुम आते हैं फूस जनता की सेवा भाव का ही उपक्रम है इसका कारण ये भेजने का सोच आइसा सामने आया कि मैं हमेशा मालेगाओ के नजदिक चंदनपुरी के मंदिर में जाता था मंदिर के महा बाहर एक गिर्जा माय बोलके बुड़ी माय हो हमेशा वहाँ सापसपाई करती और उनको आमदानी सिर्फ देड़ दो हजार रुपे ग्राम पंचाहित की तरफ से तो मैं हमेशा निकलते वक उसको पचास रुपे आशिरवात दे रही मां ऐसे मेरे को मैसे सोता था ऐसे दस बारा वार हुआ और एक बार में उसकी तरफ रुप गया तुमारी आखरी ख्वाइश क्या है मां तो माने उदर बोला गिर्जा माय ने चंदनपुरी की खंडोबा की बहुत खिदमत कर ली इधर की सापसपाई कर ली रोज दर्शन लेती लेकिन मेरे को जेजोरी के खंडोबा का दर्शन करना है वहां का मलार देखनी की तमन्ना है फाईश है मेरी तो मैंने बोल दिया उनको कि कोई बात नहीं में बच्चा समझ के मैं मेरी मा समझ को आपको उस यात्रा को भेश दूंगा गाड़ी में ब बल्बुते पे चारो धाम की यात्रा करके आए कभी वह नहीं करते तो उनकी यात्रा मैं करने वाला ही था और उसको भी मेरे कुद दो पैसा खर्च करना ही था तो मैंने सोचा कि इन सभी जितने भी मंदिर के बाहर जाड़ जुड करते साब सपाई करते उनको देड़ 2000 से जादा आमदानी नहीं पगार नहीं ग्राम पंचायत का मांदन नहीं ऐसे लोगों की जो मंदिर है जो बाहर के उनकी यादी बनाएंगे तो वह यादी 25 तिस तक चलीगी कुछ लाव के लोगों को मालूमात पड़ा तो उन्होंने भी नाम दिये तो मैं इधर के जितने भी तालुके के मंदिर है अच्छे से वहां 50 मंदिर के बाहर जो सापसपाई करते कुछ किरतन करते किरतनकार गरीब उनको मिला के 50 लोगों को मैं स्लीपर कोच के वियाएपी प्रवास से भेजने वाला था भेजने वाला हूँ और उसका कारेक्रम मैं 19 तारीक को हमारे बंगले अच्छा साथ हम सब मिलके वहां पर कारेकरम किया और मैंने मेरी बात रखी मेरे बात मेरी बात खत्म करते ही शपीक अंटी साहब ने माईक उठाया काका तुम जैसे मंदिर के बाहर सापसपाई करते उन लोगों को भेजने वाले हैं तो उदर मज्जित में सापसपाई करन चाहा और तब शपीक भाई ने बोला इन सब के सामने काखा मैंने कभी यह बात रख दी होगी तो कोई गुस्ता की की होगी तो मेरे को माप कर दो बुले मैंने सब बाते होने के बात बाते सुन लिए और आकरी में मैं खड़ा हो गया और मैंने वहीत तुरंत बोल दिया कि यह मेरे लिए बहुत गरवकी बात है एक पाक और नेक काम के लिए मेरे को आवाज तुमने दिया और मैंने वह उसी वकत ऑप सो पासो लोगों पर बोल दिया कि भेजने वाला मैं नहीं हो चारोधाम के लिए भी मैं नहीं भेज रहा हूं वो बुला रहा है। उसको बुलाना है ये लोगों के ने जो सेवा किये इनको सब को अल्ला को परवर्दिगार को परमात्मा को बुलाना है यात्रा के लिए तो भेजने वाला नहीं है ये अल्लात अल्ला का आदेश है उसको उन्होंने इनको बुलाया है सिर्फ तुमारे मुह से मेरे लिए वह आ कुबित्र भाव से वैसे ही मेरे इमाम साहेब को और जितने भी भांगि इसमें से वो वागी भान्गी को मैं मेरे फैमिली मेंबर भीश भाकर होंकि को जो बड़े बुजर्गोग तो मेरे पीता समझ के माता समझके मैं पोईता बंकली मेरे वाला हूं के यह नेक जिस पें अल्ला की परवर्दिगार परवाटमा की मयरवाणी होगी यहocolite सोच रख सबीस्वीशूर मेरे लिए बहुत बड़ी गरव कि बात हैं मैंने तरॉंत दोल दिया इस कारेकरम को अंजाम देते मैं डामने थोड़ा सा सब्सक्राइब कि इस में कोई पॉर्स pension वाशिलाबाजी नहीं होगी कर लोगे हो यह सब सब यादी करने के लिए मह शाली पुलनाथ साथ की उपस्तिती में और जितने भी माले गाव में सोशल काम करने वाले अच्छे लिडर है उनकी एक कमिटी बना के 20 लोगों के हाथ से जिसकी चिट्टी निकलेगी जिसको परमात्मा परवर्दिगार बुलाएगा मालिक बुलाएगा उसका नाम उदर से निकलेगा और उसका नाम फाइनल भेदवाव भी नहीं होगा वशिलावाजी भी नहीं होगा ऐसा मैंने सोचके इस नतीजे पर पहुंचे है तो आने वाले दिनों में लग्की ड्रा के लिए यादी भी निकलेंगी और इसमें मैं आपके माध्यम से बुलूँगा कि यह मेरे आकेले का कार्यक्रम नहीं मालि करके उनको आमदानी बहुत कम है जैसे मेरे बांगी भाई है वहाँ सब साफ सपाई भी करते टौइलेट भी बातरूम भी साफ करते सब वजूद के लिए पानी भी रखते इतना अच्छा काम करते और आमदानी कम है उनको वहाँ के दरबार में जाना नहीं मिलता यह अल्ल अधिया नहीं कर ते मेरे जिम में दाए और आईसे मोके कभी-कभी आते नहीं यह परमात्मा परवर्दिगार के अल्ला का इन्होंने मेरे कुँ मोका दिया है मैं जैसे इधर के माता-पिता को पवितर भाव से बेज रहा हूँ वैसे ही पवितर भाव से उनको पिताजी वैसे डाफ जब बात आई तो मillos ने भूला मैं इनको फेचा घरल तो एंसाल में पानी का कारेकरम रखा मुक्ति साथ के नमाज में मैंने जब रमजान की नमाज मैने वहाँ पे सुनी तो सच्चे भाव से सच्चे दिल से तुम कभी नमाज पढ़ना चाहते हैं नमाज का वक्त हो तो मंदिर में भी नमाज पढ़ी जा सकती है तो यह चलता क्या नहीं तुम पूछ लो जो बड़े मौलाना साब है उनसे परमि उदर का तेर करो मेरी तरफ से ना नहीं है तुमने बात रखिए यह मेरे लिए बड़ी गर्व की बात है मैं इधर के जैसे पवित्र भाव से भेज रहा हूँ उसी आस्ता से उसी आदर से उतीस उसी सन्मान से मेरे बड़े बुज़र को पिता समान जितने भी इमाम होगे बा अवान करता हूँ के मेरे आकेले का कारेक्रम ने बारा बलुतीदार के सबी जाती धर्मियों का कारेक्रम है इसको अपने कु सबको साथ में करके और इसको एकदम सई तरीके से उसको निभाना है आखरी तक लेके जाना है इसमें जो जो मार्गतर्शन तूम प्रिंट मीडि बहिया के भाई भी और जो भी मालेगाओं के सभी मौलाना सहाब है सभी भांगी भाईया है सभी मिलके और बाराब बुलतिदार के ट्रस्ट मिलके एक इसको अपने को इस काम को आगे बढ़ाना है रही दूसरी भाद इसमें पार्सिलीटी नहीं लग्की ड्राक के माध्यम से आपने को इसको जो नाम है वो बीस नाम निकाल लें दस इमाम साहिब के और दस बंगी बहिया के